वेलकम बैक एगें टू आवर चैनल दोस्तो आजम इस वीडियो में शाओमी में ये टू लाइट वसेश वावी नोवा 3i की कमपेडिशन करेंगे बेस्ट अन स्पेसिफिकेशन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन ट्वेशन में लेना चाहिए कौन सा स्मार्टफोन में आप आपको भी थोड़ी बहुत आइडिया मिल जाएगा कौन सा स्मार्टफोन 2018 में बेस्ट होगा स्मार्टफोन इंडिया में लाँच होगा और दोस्तों फर्स्ट अफल डिजाइन के बाड़े में बात की जाए लुक्स के बाड़े में डियूरिबिलिटी के बाड़े में तो यहाँ पे आपको शाओमी मी A2 लाइट में आपको बहुत ही प्रिमियम डिजाइन मिलेगा फ फिंगरपिंट सेंसर LED फ्लेश मिल जाएगा फ्रेंट में आपको दोनों स्मार्टफोन में नौच मिलेगा आज का ट्रेंडिंग 2018 का ट्रेंडिंग नौच डिस्प्ले के साथ 19-9 एस्पेक्ट डेशों की डिस्प्ले मिलेगा हुआ वी नोबा 3 आई में और दोस्तों दोस्तों यहाँ पे दोनों फोन्स की चिपसेट के बाड़े में बात की जातों शाओमी मी एटू लाइट में मिलेगा स्नैप्रेगन का 625 चिपसेट और दोस्तों यहाँ पे दोनों वेडियेंट का रैम रम मिल जाएगा 3GB RAM 32GB इंटरनल मेमरी और एक वेडियेंट होगा 4GB with 64GB इंटरनल मेमरी के साथ शाओमी मी एटू लाइट दिखने को मिल जाएगा दोस्तों यहाँ पे दोनों फेडियेंट का रैम रम मिलेगा 6GB RAM with 64GB इंटरनल मेमरी और एक वेडियेंट होगा 4GB with 128GB इंटरनल मेमरी के साथ Huawei Nova 3i दिखने को मिल जाएगा दोस्तों दोनों phones की camera की बाड़े में बात की जाए तो दोनों phones में यह आपको back side में dual camera setup मिलेगा लेकिन Wowie Nova 3i में आपको front में भी dual camera setup तिखने को मिल जाएगा दोस्तों यहापे Wowie Nova 3i में आपको back side में 16 फ्लस 24 BLACKPixel का depth sensing camera मिल जाएगा और front में आपको मिलेगा 24 megapixel फ्लस 2 megapixel का depth sensing camera दोस्तों यहापे Wowie Nova 3i में आपको camera काफी बैधरी नहोगा और दोस्तों यहाँ पे AI फीचर कैमरे के साथ Huawei Nova 3i की कैमरा दिखने को मिल जाएगा दोस्तों Xiaomi Mi A2 Lite में आपको मिलेगा 13 प्लस 5 मेगा पिक्सेल का डिप सेंसिंग कैमरा और फ्रेंट में आपको 5 मेगा पिक्सेल का फ्रेंट पेसिंग कैमरा मिल जाएगा दोस्तों दोनों फोंस में आपको AI फीचर कैमरा दिखने को मिल जाएगा और Xiaomi Mi A2 में आपको फ्रेंट कैमरा से भी प्रेंट मूट इमेज क्लिक कर सकते हो दोस्तों यहाँ पे बैटरी के बड़ में बात की जाएगा तो Xiaomi Mi A2 Lite में आपको 4000 एमेज की लिथियम पोलीमर बैटरी मिल जाएगा जो काफी बैटरी न होगा लेकिन यहाँ पे USB 2.0 के साथ Micro USB पोर्ट दिखने को मिल जाएगा यानि की First Charging नहीं मिल जाएगा और दोस्तों Huawei Nova 3i में आपको मिल जाएगा USB Type-C पोर्ट के साथ 3340 mAh की लिथियम पोलीमर बैटरी First Charging 5.2 एमपेर दिखने को मिल जाएगा यहाँ पे दोनों फोंस में Android 8.1 Audio Out of the Box मिल जाएगा Emotion UI 1.2 के साथ Huawei Nova 3i दिखने को मिल जाएगा और जहाँ तक बात की जाए Xiaomi Mi A2 Lite की तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा Stock Android Android 1 पोग्राम के साथ जो काफी बहतरी नहीं होगा और दोस्तों मेरे ही साफ से दोनों फोंस के बड़ में यही ती दोनों फोंस की ओवरवल लुक्स और दोस्तों यहाँ पे स्पेसिफिकेसन के मामले में सब कुछ देखा जाए तो Huawei Nova 3i बेस्ट होगा क्योंकि इसमें आपको सब कुछ पैकेजिंग मिल जाएगा लेकिन अगर प्राइसिंग देखा जाए तो Huawei Nova 3i की प्राइस होगा इंडियन मार्केट पे 21,000 के आस पास और दोस्तों जहां तक बात की जाए शाओमी मी एडू लाइट तो यहाँ पे आपको जो प्राइसिंग मिलेगा लगबख से 11,000 से लेके 12,000 के पीच में अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जबर उस वीडियो के एक लाइक कीजिए सब्सक्राइब करना बिल्कूल ना भूलिए टेक 42 चैनल को कमेंट करके बूलिए अपना थोट अपना ओपिनियन इन दोनों स्मार्टफोन के बढ़िए थेंक्यू दोस्तों गुर्बाई और टेक केर